स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं सिगिंदो शेयर के बारे। इसका पूरा नाम है SIGNET INDUSTRIES LIMITED. आज हम लोग इस शेयर का चार्ट रीडिंग करके जानेंगे इसका टारगेट और स्टॉप लॉस थ्री आवर के चार्ट से लेकर मंथली चार्ट तक। आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा फ्रेंड, हम लोग टेक्निकली और फंडामेंटली दोनों देखेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसका फर्स्ट टारगेट होगा अंठावन रुपये पंद्रह पैसे का। इसका सेकंड टारगेट होगा इकसठ रुपये सत्तर पैसे का। इसका थर्ड टारगेट होगा पैंसठ रुपये का। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा बावन रुपये सत्तर पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा पचास रुपये नब्बे पैसे का। इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा सैंतालीस रुपये पच्चीस पैसे का। अब हम लोग बात करेंगे डे कैंडल पे। डे कैंडल पे डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा अंठावन रुपये अस्सी पैसे का। सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा तिरसठ रुपये बीस पैसे का। थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा अड़सठ रुपये पंचानवे पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा तिरपन रुपये पचासी पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा पचास रुपये साठ पैसे का। इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा छियालीस रुपये दस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा चौंसठ रुपये पचास पैसे का। इसका सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा तिहत्तर रुपये साठ पैसे का। थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा तिरासी रुपये नब्बे पैसे का। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा पचास रुपये दस पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा चवालीस रुपये नब्बे पैसे का। इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा पैंतीस रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे मंथली कैंडल पे। मंथली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा चौंसठ रुपये का। सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा चौरासी रुपये का। और थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा एक सौ चार रुपये का। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चौवालीस रुपये का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा पच्चीस रुपये का। और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा पंद्रह रुपये पैंसठ पैसे का।
ठीक है फ्रेंड, तो अब हमने अभी चार्ट रीडिंग करके जाना है इसका टारगेट और स्टॉप लॉस। अब हम लोग जानेंगे टेक्निकल इंडिकेटर से। हम लोग टेक्निकल इंडिकेटर से ये जानेंगे कि एंट्री कहाँ लेना चाहिए और कहाँ एग्जिट। मैं आर एस आई सेट करूँगा और एम ए सी डी को देखिए, एम ए सी डी पे मंथली कैंडल पे देखिए बुलिश बुलिश दिखना स्टार्ट हो गया है यहाँ पे, मगर यहाँ पे कंफर्मेशन मिल चुका है ऑलरेडी। ठीक है, यहाँ पे सिर्फ एक बुलिश दिखा है बट यहाँ पे कंफर्मेशन मिल चुका है। आर एस आई आपका सिक्सटी टू पे है। अब हम लोग बात करते हैं वीकली कैंडल पे, तो वीकली कैंडल पे क्रॉस ओवर भी बन चुका है दो वीक पहले ही, दो वीक से, दो वीक से देखिए दो वीक पहले ही यहाँ पे सिग्नल मिल चुका था, यहाँ देख सकते हैं आप। आर एस आई आपका सिक्सटी सेवन पे है और डे कैंडल पे बात करें तो डे कैंडल पे एक एक बेयरिश दिखा था यहाँ पे देखिए, बट ये फेक फेक बेयरिश दिखा और ये सीधे यहाँ से यू टर्न ले लिया। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग इसका फंडामेंटल्स देखेंगे। अब हम लोग बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की, तो एक मंथ में इसने बत्तीस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और एक साल की बात करें तो अस्सी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। और बावन वीक क्या की बात करें चौंसठ रुपये चौंसठ रुपये पैंतीस पैसा है। बावन वीक लो की बात करें छब्बीस रुपये पच्चीस पैसा है। मार्केट कैप की बात करें एक सौ बासठ करोड़ का इसका मार्केट कैप है। शेयर होल्डर्स की बात करें थर्टीन पॉइंट टू के इसका शेयर होल्डर्स है। न्यूज़ की बात करें तो कोई लेटेस्ट न्यूज़ नहीं है इस शेयर पे। और आज दिन भर के ट्रेडिंग की बात करें तो मार्केट का प्रीवियस क्लोजिंग था पचास रुपये तिरपन पैसा पे, पचास रुपये पैंतीस पैसा पे ओपनिंग किया, पचास रुपये पचहत्तर पैसा पे, चालीस पैसे के गैप अप ओपनिंग के साथ मार्केट ने हाई लगाया पचपन रुपये पैंतीस पैसा का और अपने हाई पे ही क्लोजिंग दिया और आज इसने लगभग दस परसेंट का रिटर्न दिया है और लो अपना वही बनाया, लो प्रीवियस क्लोजिंग का प्राइस ही इसका लो प्राइस है आज का। आज इसने पचास रुपये पैंतीस पैसा का लो बनाया है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट्स करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।